हैलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लोकी से बहुत ही टेस्टी और यह मेरी रिस्पी लेकर के आई हूँ जो बनाना बिल्कुल ही आसान है और टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है बच्चे मांग मांग करके खाएंगे जो लोकी नहीं पसंद करते हैं वो भी बहुत ही सौ करके ले ली हूँ और आप मोटा वाला ग्रीटर ले लेंगे और मोटा वाला ग्रीटर लीजिएगा बारी खोल उडरेटर नहीं लेना है लम्बे लंबे लच्चे निकलते हैं तो नास्ता खाने में और देखने में बहुत ही अच्छा लगता है इसी तरह हम पूरा लखके ग्रेट कर लेंगे तो यहां मैं पूरा लवकी ग्रेट कर ली हूँ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे लच्छे निकले हैं थोड़ा मोटा और लंबे लंबे लच्छे निकले हैं और अब लवकी का पूरा पानी निचोड लेंगे तो आप इस तरह से हाथ से पानी निच जोड़ लीजिए जितना पानी आप निकाल सकते हैं या कोई भी साप कोटेन का कपड़ा ले लीजिए तो यहां मैं कोटेन का पतला कपड़ा ले ली हूँ और कद्दू कस्किया हुआ लौकी डाल देंगे और अब चारों तरब से अच्छे से समेट लेंगे और इस तरह से द पूरा पानी मैं निकाल ली हूँ निचोड करके और लौकी का हिल्दी पानी है तो इसे आप फेंके नहीं इसे आप सबजी के ग्रेवी में यूज कर सकते हैं या आटा गुच सकते हैं अब एक मिक्सिंग बाउल में लौकी डाल देंगे तो आप देख सकते हैं लौकी का प बारिक वाला ग्रेटेश से ग्रेट कर लेंगे या अप अद्रक का पेस्ट भी ले सकते हैं और अब प्याज डाल देंगे तो यहां में एक मीडियम साइज के प्याज को बारिक बारिक काट करके ले लिए हूँ आदा कप फ्रोजन मतर आपके पास फ्रेश मतर है तो आप फ थोड़ा सा बारे कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, सबजी यहां आप अपने पसंद से ले सकते हैं, यहां आप गाजर और सिमला मिर्च भी ले सकते हैं, आधा चोटा चमच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे, आधा चोटा चमच हल्दी पाउडर, आधा चोटा चमच ग अच्छा आजाता है, आप चाहें तो जीरा का पाउडर भी ले सकते हैं, और अब स्वात के अनुसार नमक डाल देंगे, और अब दो चमच बेशन डाल लेंगे, अभी दो चमच ही बेशन डालेंगे, जरूत पड़ेगी, तो बाद में बेशन और डाल लेंगे, और अब दो चमच ही चावल का आटा डालेंगे, चावल का आटा से नास्ता एकदम कुरकुरा बनके तयार होगा, आपके पास चावल का आटा नहीं है, तो दो चमच आप सूजी ले सकते हैं, इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और यहां आपको पानी नहीं डालना है, यह नास्ता बनाना बहुत हीजी है, जटपट बनके तयार हो जाता है, और बड़े बच्चे सभी को बहुत पसंद आता है, जो लोग की खाना पसंद नहीं करते हैं, वो भी मांग मांग करके खाएंगे, तो एक बार आप जरूर ट्राइ कीजिएगा, मिसरन थोड़ा गिला लग रहा है, तो मैं एक चमच बेशन और डाल ले रही हूं, मिक्स कर लेंगे अच्छे से, तो यह हमारा मिसरन बनके तयार हो गया, आप देख सकते हैं, इसी तरह का मिसरन हमको बना के तयार करना है, ज्यादा बेशन यहां नहीं डालना है, बेशन बस पाइंडिंग के लि आप चाहें तो एक दो चमच तेल डाल करके भी तवाया पैन में यह नास्ता बना सकते हैं, तेल मीडियम गरम हो गया है, अब एक चमच बेटर डालेंगे और इस तरह से सेट कर लेंगे, जितना एक बार में पैन में आ सकता है, उतना नास्ता डाल लीजिए, अभी इसी तर है, अब एकर करके पलट लेंगे, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है, रिच्टम क्रिस्पी हो गया है नास्ता, और गैस का फ्लेम में रखे हैं, में फ्लेम पे सेक लेना है, और दूसरे तवी ग्रीस्पी होने तक, गोल्ड़न कलर होने तक नास्ता को सेक लेंगे तो दोनों तरफ नास्ता क्रिस्पी हो गया है आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है अब निकाल लेंगे आप चाहें तो इस तरह से हाथ से भी नास्ता बना सकते हैं दोनों में से जो तरीका आपको पसंद है वैसे आप नास्ता बना लीजिए तो बाकी नास्ता इसी तरह मैं बना लूँगी तो यह हमारा दूसरा बैज का भी नास्ता बनके तयार हो गया इसे भी निकाल लेंगे तो लिजिए फ्रेंड्स लॉके का बहुत ही टेस्टी और चटपटा यह हमारा कटलेट बनके तयार हो गया इसे आप किसी भी चटनी या चाय के साथ खा सकते हैं यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और पर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कूल ही शॉप्ट है तो फ्रेंड्स यदि यह हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड और फैमली में सेर कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब पर लिजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकिसन आपको सबसे पहले मिल सके